हाय फ्रेंड्स, मैं प्रतीक पुरोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, हमारी Manohar Pandey book सीरीज को आगे बढ़ाते हुए Indian Polity, भारतीय राज्यव्यवस्था के फिफ्थ चैप्टर fundamental rights, मौलिक अधिकार के क्वेश्चन नंबर 31, 31 से क्वेश्चन नंबर 60 तक को सॉल्व करते हैं। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य सरकारें अपने नागरिकों को उन सभी पिछड़े वर्ग के पक्ष में नियुक्तियों या पदों के आरक्षण हेतु प्रावधान कर सकती है जिनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व ऐसी सेवाओं में नहीं है? यानी कि रिजर्वेशन नियुक्तियों या पदों के लिए एससी, एसटी या ओबीसी के लिए कौन से अनुच्छेद के तहत किया गया है? अनुच्छेद 16(1, 16(2, 16(3 या फिर 16(4। तो सही आंसर है अनुच्छेद 16(4। इसके तहत आरक्षण रिजर्वेशन जो है उसका प्रोविजन या उसका प्रावधान डाला गया है। नेक्स्ट, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति एससी एसटी को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तथा सांस्कृतिक अधिकार दिए गए हैं? अनुसूचित जाति और जनजाति एससी और एसटी जो है उनको किस अनुच्छेद के अनुसार सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक अधिकार दिए गए हैं? तो सही आंसर होगा अनुच्छेद देखो 20, 19, 18 या फिर 17। सही आंसर है अनुच्छेद 17, जो कि संबंधित है अस्पृश्यता के अंत से, अनटचेबिलिटी, छुआछूत जो है उसको खत्म करने से संबंधित है, उसी के तहत ये अधिकार दिए गए। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 17 किस प्रावधान से संबंधित है? आर्टिकल 17 किससे संबंधित है? बाल श्रम का उन्मुक्ति, ये अनुच्छेद 24 है। धर्म के आधार पर विभेद से मुक्ति, धर्म धार्मिक जो स्वतंत्रता है वो अनुच्छेद 25 से 28 है। अस्पृश्यता से उन्मुक्ति ये अनुच्छेद 17 है और नौकरी में समान अवसर ये अनुच्छेद 16 है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अस्पृश्यता से उन्मुक्ति, एंड ऑफ अनटचेबिलिटी। नेक्स्ट, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राज्य कोष से संपोषित कुओं, तालाबों एवं स्नान घाटों का प्रयोग करने के लिए किसी भी नागरिक को वंचित नहीं किया जा सकता? यानी कि कोई भी कुआं हो, कोई भी तालाब हो या कोई भी जल राशि हो, वाटर बॉडी हो, उसको कोई भी इंसान उपयोग में ले सकता है, वो किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत यह सुनिश्चित किया जाता है? अनुच्छेद 14, 15, 16 या फिर 17। देखें इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है, राज्य कोष से संपोषित, यानी कि उसका जो फंडिंग है, जो पैसा मिल रहा है, वो सरकार पैसा दे रही है। तो सही आंसर होगा अनुच्छेद 15, आर्टिकल 15। अनुच्छेद 15 यह कहता है कि राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ, किसी भी नागरिक के साथ।
भेदभाव नहीं कर सकती केवल धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान और नस्ल के आधार। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत के संविधान में मूल अधिकारों के अंतर्गत स्वतंत्रता के अधिकार को चार अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है। राइट टू फ्रीडम, जो स्वतंत्रता का अधिकार है वो कौन से चार अनुच्छेदों में है? अनुच्छेद 19 से 22, 19 से 24, 20 से 23 या फिर 14 से 18। तो जो राइट टू फ्रीडम है वो दे रखा है अनुच्छेद 19 से 22। ऑप्शन फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर हो। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। आईएएस प्री का क्वेश्चन है, यहाँ पे अनुच्छेद दे रखे हैं और सामने व्याख्या दे रखी है, आपको बताना है कौन सा अनुच्छेद किससे संबंधित है। तो पहले देखें अनुच्छेद 14, आर्टिकल 14। अनुच्छेद 14 कहता है विधि के समक्ष समानता, इक्वलिटी बिफोर लॉ। तो देखें, राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। तो बिल्कुल सही है, इसके आगे आएगा टू, ए के आगे आ गया है टू। अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह है राज्य किसी भी इंसान के साथ भेदभाव नहीं करेगा। राज्य किसी भी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान से किसी भी आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा। बिल्कुल सही है, बी के आगे आ गया है वन, ए का टू है, बी का वन है। नेक्स्ट देखें अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सोलह है नियुक्ति के लिए राज्य के अधीन नियुक्ति के लिए समान अवसर का अधिकार, जो कि चार में लिख रखा है, तो इसके आगे आ गया है चार। और अनुच्छेद सत्रह, ये सी होगा और ये डी होगा। अनुच्छेद सत्रह है अस्पृश्यता का अंत, एंड ऑफ अनटचेबिलिटी, तो इसके आगे आ जाएगा तीन, यानी कि ए का है टू, बी का है वन, सी का है फोर और डी का है three. Two one four three, option C इसका बिल्कुल सही आंसर है, टू वन फोर थ्री। नेक्स्ट देखें, भारत के संविधान के अनुच्छेद चौदह के अधीन यथा प्रतिष्ठापित विधि के समक्ष समानता तथा विधियों के समान संरक्षण के लाभ निम्नलिखित में से किसे या किन्हें प्राप्त हो सकते हैं। यानी कि पूछा गया है अनुच्छेद चौदह जो है वो किन किन लोगों को दिया जाता है, यानी कि किन किन को अवेलेबल है। भारत में रहने वाले सभी भारतीय नागरिकों को, बिल्कुल सही है, अवेलेबल है। विदेशों में रहने वाले सभी भारतीय नागरिकों को, उनको भी अवेलेबल है। भारत के राज्य क्षेत्र के अंदर रहने वाले विदेशियों को, इनको भी अवेलेबल है। भारत में जन्मे सभी नागरिकों को, इनको अवेलेबल नहीं है। तो वन, टू और थ्री इन सभी को अवेलेबल है। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चाहे कोई भारत का नागरिक हो चाहे कोई विदेशी हो, उन सभी को अनुच्छेद जो पीछे दे रखा है क्वेश्चन में चौदह के अधीन जो आपको मौलिक अधिकार मिला है वो प्राप्त है।
नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? तो कौन सा अनुच्छेद है? पंद्रह, चौदह, सोलह या फिर सत्रह? अनुच्छेद सत्रह है जो अस्पृश्यता यानी कि अनटचेबिलिटी को एंड करता है। नेक्स्ट, अस्पृश्यता से उद्भूत अपराध घटित नहीं होगा जबकि, यानी कि अगर कोई केस आता है, कोई मामला आता है अस्पृश्यता से रिलेटेड, छुआछूत से रिलेटेड, अनटचेबिलिटी से रिलेटेड, तो कब अपराध नहीं होगा, कब क्राइम नहीं होगा, वो कंडीशन पूछी है। अभियुक्त का कार्य जनसाधारण के किसी अनुभाग के व्यक्तियों के फायदे के लिए सृष्ट एक मूर्त न्यास के अधीन फायदे के उपभोग करने के संबंध में हो, ये तो होगा ही। अभियुक्त का कार्य अलंकारों के उपयोग करने के संबंध में हो, ये भी होगा अपराध। अभियुक्त के अपराध कारित करने में सक्षम नहीं होने से, ये भी। अभियुक्त और परिवादी पीड़ित समान सामाजिक समूह के हैं, जिसने अपराध किया है और जिसके खिलाफ अपराध किया है, कुछ बोल दिया है, कुछ कर दिया है, अगर वो एक ही सामाजिक समूह के हैं तो अपराध घटित नहीं होगा। यही इसका बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट, निम्नलिखित मूल अधिकारों के किस संवर्ग में अस्पृश्यता के रूप में किए गए विभेदन के विरुद्ध संरक्षण समाविष्ट है? यानी कि अनटचेबिलिटी को किसके तहत एंड किया गया है वो आपसे पूछा है। उस अनुच्छेद का नाम क्या है? शोषण के विरुद्ध अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार या फिर समता का अधिकार। निम्नलिखित मूल अधिकारों के किस संवर्ग में अस्पृश्यता के रूप में किए गए विभेदन के विरुद्ध संरक्षण समाविष्ट है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ, समता का अधिकार, राइट टू इक्वलिटी। नेक्स्ट, भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आजादी की व्यवस्था नहीं करता, किंतु यह आजादी अंतर्निहित है। यानी कि फ्रीडम ऑफ प्रेस, प्रेस का मतलब क्या हो गया? Media, newspaper, TV channel, radio, ये सारा कुछ। उनको क्लियरली उनकी स्वतंत्रता, उनकी फ्रीडम ऑफ प्रेस हमारे संविधान में साफ साफ नहीं लिखी हुई है, मगर किसी अनुच्छेद के अंतर्गत है। कौन सा अनुच्छेद है ये पूछा है? उन्नीस एक अ में, उन्नीस एक ब में, उन्नीस एक स में या फिर उन्नीस एक द में। इसका सही आंसर है उन्नीस एक अ में। यह है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, freedom of expression and freedom of speech. इसी के तहत आपका प्रेस की स्वतंत्रता भी आता है और आरटीआई जो सूचना का अधिकार है वो इसी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अधिकार के अंतर्गत अनुच्छेद उन्नीस एक द को अनुच्छेद इक्कीस से मिलाकर पढ़ने पर प्राप्त होता है? उन्नीस एक द को अगर अनुच्छेद इक्कीस से मिलाएं तो किस अधिकार के अंतर्गत जो है आपको इसका सही सॉल्यूशन प्राप्त होगा। विदेश यात्रा का अधिकार बिल्कुल नहीं, शरण पाने का अधिकार बिल्कुल नहीं, एकांतता का अधिकार बिल्कुल नहीं, सूचना प्राप्त करने का अधिकार बिल्कुल सही है। उन्नीस एक द और इक्कीस दोनों को मिलाएंगे तो आपको सूचना प्राप्त करने का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद दोहरे खतरे से किसी व्यक्ति की रक्षा करता है? दोहरा खतरा मतलब होता है एक अपराध के लिए आपको एक से ज्यादा बार सजा नहीं हो जाए, एक क्राइम के लिए मल्टीपल टाइम्स आपको जो है पनिशमेंट नहीं मिल जाए, तो कौन सा अनुच्छेद है, कौन सा मूल अधिकार है जो आपको उससे बचाता है? अनुच्छेद 20, 21, 22 या फिर 23। तो ध्यान रखें अनुच्छेद 20 ये आपको एक ही अपराध के लिए दो बार सजा होने से बचाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन संविधान के अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता है? आर्टिकल 21 जो कि है राइट टू लाइफ, जीवन का अधिकार, उसके अंतर्गत नहीं आता है। एक चिकित्सक द्वारा घायल को चिकित्सीय सहायता, कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न, पानी की गुणवत्ता को दूषित करना या फिर मृत्युदंड। ध्यान रहे आर्टिकल 21 के अंदर जो नहीं आएगा वो है मृत्युदंड। मृत्युदंड को कहा जाता है कैपिटल पनिशमेंट। ये अनुच्छेद 21 के तहत नहीं आता है, बाकी तीनों आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सर्वोच्च न्यायालय के किस मामले के निर्णय के कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के कार्य क्षेत्र का विस्तार कर शिक्षा के अधिकार को उसमें शामिल किया गया था? आर्टिकल 21 जो राइट टू लाइफ है, जीवन का अधिकार है, उसका विस्तार किया गया और उसमें क्या जोड़ा गया? शिक्षा का अधिकार, जिसको आप आरटीई कहते हो, राइट टू एजुकेशन। कौन से मामले में, कौन से केस में इसे जोड़ा गया? ऑप्शन है उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश, गोविंद बनाम मध्य प्रदेश, परमानंद कटारा बनाम भारत संघ या फिर चमेली सिंह बनाम उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर होगा उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश। यह मामला है 1993 और इसके तहत क्या प्रावधान किया गया कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा, फ्री और कंपल्सरी एजुकेशन 6 से 14 वर्ष के बच्चों को राज्य द्वारा उपलब्ध करवाई जाए। और इसे कौन से अनुच्छेद में जोड़ा गया है? आर्टिकल 21 ए, अनुच्छेद 21 ए में जोड़ा गया है। इसको शिक्षा का अधिकार या फिर राइट टू एजुकेशन भी कहा जाता है।
नेक्स्ट देखें, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडे को फहराने के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है। आप अपने घर पे हमारा जो नेशनल फ्लैग है, जो राष्ट्रीय ध्वज है, उसे फहरा सकते हो। वो सुप्रीम कोर्ट ने कौन से अनुच्छेद के तहत आपको यह अलाउ किया है? देखें, संविधान का अनुच्छेद 14, अनुच्छेद उन्नीस एक ए, अनुच्छेद 21 या फिर अनुच्छेद 25। तो किस के तहत नागरिकों को राष्ट्रीय झंडा अपने निजी भवनों पर फहराने का अधिकार है? तो उन्नीस एक ए, जो कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। अनुच्छेद 14 विधि के समक्ष समानता, इक्वलिटी बिफोर लॉ का अधिकार है। अनुच्छेद 21 जीवन का अधिकार है, राइट टू लाइफ। और अनुच्छेद 25 धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, राइट टू रिलीजियस फ्रीडम। अनुच्छेद उन्नीस एक ए जो है, नाइनटीन वन ए, ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, और अपने घर के ऊपर देश का झंडा फहराना इसी के तहत आता है। नेक्स्ट, उच्चतम न्यायालय के किस मामले के निर्णय के कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के कार्य क्षेत्र का विस्तार कर शिक्षा के अधिकार को उसमें शामिल किया गया? अभी क्वेश्चन आया था उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश, साल है 1993, और इसके तहत शिक्षा का अधिकार राइट टू एजुकेशन अनुच्छेद 21 ए में जोड़ा गया। नेक्स्ट, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद किसी व्यक्ति की अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के अधिकार को संरक्षण देता है? आप अपनी पसंद के व्यक्ति से शादी कर सकते हो, ये आपको मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद द्वारा दिया जा रहा है? अनुच्छेद 19, 21, 25 या फिर 29। तो अनुच्छेद 19 जो है ये स्वतंत्रता का अधिकार है, राइट टू फ्रीडम। अनुच्छेद 21 जो है ये जीवन का अधिकार है, राइट टू लाइफ। अनुच्छेद 25 धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित है, राइट टू रिलीजियस फ्रीडम। और अनुच्छेद 29 ये अल्पसंख्यकों का अधिकार है, माइनॉरिटीज। तो अपनी पसंद के व्यक्ति से शादी करना अनुच्छेद 21 के तहत आपको अलाउ किया गया है, अगर आप वयस्क हो, एडल्ट हो तो। नेक्स्ट, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस एक अनुच्छेद के अधीन मूल अधिकार की गारंटी केवल भारत के नागरिकों को उपलब्ध है? यानी कि जो हमारे मूल अधिकार हैं उनमें से केवल भारत के नागरिकों को कौन से उपलब्ध है, वो आपको बताना इस दिए गए क्वेश्चन के ऑप्शंस में से। अनुच्छेद 19, 20, 21 या फिर 22। तो याद रखें दोस्तों, अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, ये पांच जो अनुच्छेद हैं 15, 16, 19, 29 और 30, इन पांच अनुच्छेद में, इन पांच आर्टिकल्स में जो मूल अधिकार दिए गए हैं वो केवल भारतीय नागरिकों के लिए हैं, ओनली फॉर इंडियन सिटीजन्स।
विदेशियों के लिए या फिर फॉरेनर्स के लिए नहीं है। शेष सभी इन पांच के अलावा अनुच्छेद 14 से लगाकर 32 तक या 35 तक जितने भी अधिकार हैं वो भारतीय नागरिकों के साथ साथ विदेशियों को भी दिए गए, राइट। तो ये पांच केवल भारतीयों को दिए गए हैं, इंडियंस को दिए गए हैं, 15, 16, 19, 29 और 30। तो क्वेश्चन में पूछा है कौन से केवल भारतीय नागरिकों के लिए है, तो आप देख सकते हैं ऑप्शन फर्स्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 19, 15, 16, 19, 29, 30 में से यही। और अनुच्छेद 19 क्या है? स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम। नेक्स्ट, निजता के अधिकार को जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्भूत भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किससे उपरोक्त कथन सही एवं समुचित ढंग से अर्थित होता है? यानी कि जो निजता का अधिकार है, राइट टू प्राइवेसी, उसको राइट टू लाइफ एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता जो अनुच्छेद 21 है, right to life and individual freedom, उसके तहत डाला गया है, वो कौन से कथन से प्रूव होगा? पहला देखें, अनुच्छेद 14 एवं संविधान के 42वें संशोधन के अधीन उपलब्ध उपबंध, अनुच्छेद 17 एवं भाग 4 में दिए गए राज्य की नीति निर्देशक तत्व के अधीन, अनुच्छेद 21 एवं भाग 2 में गारंटी की गई स्वतंत्रताएं, या फिर अनुच्छेद 24 एवं संविधान के 44वें संशोधन के अधीन उपबंध। जो निजता का अधिकार है वो किसके तहत, ध्यान रखें, संरक्षित किया गया है आर्टिकल 21 के अधीन। तो निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, निजता का मतलब प्राइवेसी होता है, उसे हमने अनुच्छेद 21 के अंतर्गत डाला है, वो कैसे हुआ है? तो सही आंसर है अनुच्छेद 21 एवं ये भाग 2 आ गया, इसे आप भाग 3 करेंगे, भाग 3 मूल अधिकारों से संबंधित है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है, अनुच्छेद 21 तथा भाग 3 की गारंटी। नेक्स्ट, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त होते हैं परंतु गैर नागरिकों को नहीं, सिर्फ इंडियंस को अवेलेबल है। कौन कौन से हैं? अनुच्छेद 15, 16, 19, 29 और 30। तो चलिए ये सिर्फ भारतीयों को उपलब्ध है। चलिए देखते हैं, भाषण व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, freedom of speech and expression, यह है अनुच्छेद 19 एक ए में। कानून के समक्ष समानता, यह है अनुच्छेद 14 में। अल्पसंख्यकों के अधिकार, यह है 29 और 30 में, राइट ऑफ माइनॉरिटीज। जीवन एवं स्वतंत्रता का संरक्षण, राइट टू लाइफ, यह है अनुच्छेद 21। तो आपसे पूछा है केवल भारतीय नागरिकों को कौन कौन से प्राप्त हैं, तो देखिए 19, 29 और 30 यहाँ पे आ रहे हैं, फर्स्ट और थर्ड। तो फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाए। नेक्स्ट देखें।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए और सही कथन को चूज करना है, हमको राइट स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना है। शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन जिसको आरटी कहते हैं, अधिनियम के अनुसार किसी राज्य में शिक्षक के रूप में नियुक्त होने हेतु अर्ह होने के लिए किसी व्यक्ति में संबंधित राज्य अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित न्यूनतम योग्यता का होना आवश्यक है। अगर आपको किसी स्टेट में टीचर बनना है तो ये न्यूनतम योग्यता होनी चाहिए, गलत है। आरटी अधिनियम के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षण हेतु किसी अभ्यर्थी के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के दिशा निर्देशों के अनुरूप लिए गए अध्यापक अर्हता परीक्षणों में उत्तीर्ण होना आवश्यक है। यह बिल्कुल सही है, इस एग्जाम को पास करना जरूरी है। भारत में 90% से अधिक अध्यापक शिक्षा संस्थान प्रत्यक्ष रूप से राज्य सरकारों के अधीन है, यह भी गलत है। तो केवल एक स्टेटमेंट सही है और वो है ऑप्शन टू, केवल दो, ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत है, जो आर्टिकल 21 है उसके अंतर्गत क्या क्या ध्यान रहे, ये किससे संबंधित है? जीवन की स्वतंत्रता, राइट टू लाइफ एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार, पर्सनल फ्रीडम या फिर इंडिविजुअल लिबर्टी या फ्रीडम। तो कौन कौन से लोगों को यह दिया गया है? ऑप्शन देखें, विपरीत लिंग यानी कि ट्रांसजेंडरों को बिल्कुल दिया गया है, क्रैनियोपैगस जुड़वाओं के द्वारा इनको भी दिया गया है, बच्चे को जन्म देने का मंदित मना महिलाओं के अधिकार ये भी है, यानी कि तीनों को अनुच्छेद 21 के तहत आपको जीवन का अधिकार प्राप्त है। तो ऑप्शन फोर्थ, सभी लोगों को भारत में जीवन का अधिकार है, तो ऑप्शन फोर्थ 1 2 एंड 3 सही। नेक्स्ट, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? बच्चों बच्चों का शोषण यानी कि एक्सप्लोइटेशन, उससे कौन सा संबंधित है? देखें अनुच्छेद 17 यह संबंधित है अस्पृश्यता से, अनटचेबिलिटी। अनुच्छेद 18 यह संबंधित है टाइटल्स, आप किसी भी प्रकार की उपाधि लेने से पहले राष्ट्रपति की इजाजत लोगे। अनुच्छेद 23 इसका संबंध है मानव दुर्व्यापार, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, मानव दुर्व्यापार। और अनुच्छेद 24 संबंधित है बच्चों के शोषण से, तो आर्टिकल 24 बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार से संबंधित है? सेम पिछला वाला क्वेश्चन है, अनुच्छेद 24 एक्सप्लोइटेशन ऑफ चिल्ड्रन के अगेंस्ट है। नेक्स्ट, भारत के संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध करता है? कारखाने यानी कि फैक्ट्रीज, जो खतरनाक कारखाने, जो डेंजरस फैक्ट्रीज हैं, कांच की हो, फटाकों की हो, इस तरीके की फैक्ट्रीज में आप बच्चों को नहीं लोगे, यानी कि चाइल्ड लेबर को बैन किया गया। कौन सा अनुच्छेद है? 19, 17, 23 या फिर 24? अनुच्छेद 24, आर्टिकल 24 है जो बाल श्रम या चाइल्ड लेबर को बैन करता है।
नेक्स्ट, मानव के दुर्व्यापार व बलात्श्रम के निषेध के संदर्भ में संविधान के किस अनुच्छेद में अभिव्यक्ति की गई है? मानव का दुर्व्यापार यानी कि आप इंसानों को सामान के जैसे खरीद और बेच नहीं सकते हो, और बाल श्रम यानी कि चाइल्ड लेबर उनको बैन किया गया है कौन से अनुच्छेद के तहत? 22, 23, 24 या फिर 25। तो ध्यान रहे अनुच्छेद 23 के तहत बाल श्रम और मानव दुर्व्यापार का प्रतिषेध इन दोनों को बैन किया गया है। नेक्स्ट, 14 वर्ष से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखाने में काम करते हैं। एक्सप्लोजिव जो इंडस्ट्रीज होती है उसमें किसकी कम आयु से? 14 वर्ष। इन कारखानों में बच्चों को काम देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है? अगर आप 14 साल से छोटे बच्चों को खतरनाक उद्योग में, डेंजरस फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में काम दे रहे हो, पटाखा हो, कांच हो, चूड़ियां बनाने की फैक्ट्री हो, तो कौन से उनके मौलिक अधिकार का, फंडामेंटल राइट का वायलेशन या हनन हो रहा है? समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार या फिर सांस्कृतिक शिक्षा का अधिकार। तो किसका हनन हो रहा है? शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन, जो अनुच्छेद 23 और 24 में लिखा हुआ है। अनुच्छेद 23 में लिखा हुआ है मानव दुर्व्यापार और बालक श्रम का प्रतिषेध, यानी कि इंसानों को खरीदना बेचना है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और चाइल्ड लेबर को बैन करना है। और अनुच्छेद 24 में लिखा हुआ है आप बच्चों से खतरनाक उद्योगों में काम नहीं करवाओ। नेक्स्ट, भारत के संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कथन परिकल्पित है? शोषण के विरुद्ध अधिकार से पूछा गया है कौन सा कथन जो है वो परिकल्पित है? शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 और 24। तो चलिए देखते हैं। मानव देह व्यापार और बंधुआ मजदूरी का निषेध बिल्कुल सही है। मानव दुर्व्यापार यानी कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग और बंधुआ मजदूरी, बेगारी जिसको आप कहते हैं, काम करवा लेना मगर पैसे नहीं देना, उसको प्रतिषेध, उसको बैन किया गया है। अस्पृश्यता का उन्मूलन, ये अनुच्छेद 17 से है, शोषण के विरुद्ध नहीं है। अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा, ये अनुच्छेद 29 और 30 से है, शोषण के विरुद्ध नहीं है। कारखानों और खदानों में बच्चे के नियोजन का निषेध, ये अनुच्छेद 23-24 से संबंधित है। तो क्या आंसर हो जाएगा? 1 और 4, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर। और चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू रिलीजियस फ्रीडम, संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है वो कौन से अनुच्छेद में है? 14 से 18, 19 से 22, 23, 24 या फिर 25 से 28। देखें 14 से 18 है समानता का अधिकार।
राइट टू इक्वालिटी। 19 से 22 जो है ये है स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम। 23 से 24 शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन। और 25 से 28 ये है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि राइट टू रिलीजियस फ्रीडम। तो यही पूछा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, 25 से 28, आर्टिकल 25 से 28। तो ये थे भारतीय राज्यव्यवस्था Indian Polity के मौलिक अधिकार चैप्टर के क्वेश्चन नंबर 31 से क्वेश्चन नंबर 60। धन्यवाद, थैंक यू आप सभी।
Please like, share, subscribe, digital tyari.